ये चेहरे जो खुशी के मारे चमक उठते थे, क्योंकि हर साल इस महीने में व्यापार में अच्छा खासा उछाल आता था, लेकिन आज इन चेहरों पर शिकन है, जिसकी वजह है इजराइल हमास जंग। इजराइल और हमास के बीच संघर्ष का दौर जारी है, लेकिन अब दोनों के बीच चल रही इस जंग की आंच भारत तक पहुंच रही है, क्योंकि इस संघर्ष के चलते यहाँ के चमड़ा उद्योग पर अच्छा खासा असर पड़ा है। चमड़ा उद्योग को करोड़ों का नुकसान झेलना पड़ सकता है। गौरतलब है कि कानपुर का चमड़ा उद्योग ग्लोबल सप्लाई चेन पर निर्भर करता है, जिसमें इजराइल और मिडिल ईस्ट के एक्सपोर्ट भी शामिल हैं। संघर्ष के चलते शिपिंग रूट्स और ट्रांसपोर्टेशन प्रभावित हुआ है, जिसका असर भारतीय चमड़ा उद्योग पर देखने को मिल रहा है।
इससे बहुत नुकसान हुआ है। 150 करोड़ रुपए का अभी तक नुकसान हो चुका है और अगर ऐसे ही युद्ध चलता रहा तो बहुत नुकसान हो जाएगा।
जो आपके आर्डर थे और जो माल था वो क्या हुआ था?
आर्डर हमारे जो है डंप कर दिए, रोक दिए गए हैं। अगर ऐसे ही युद्ध चलता रहा तो फिर और दिक्कत आएगी।
लेदर पूरा ठप पड़ा हुआ है, सब इंडस्ट्री सब बंद पड़ी हुई है। अगर ये युद्ध और चलता रहा तो पूरी लेदर की कमर समझ लीजिए टूट जाएगी।
वजह क्या है कि एकाएक इस पर असर पड़ा है?
ये युद्ध की वजह से, जितना ये युद्ध हुआ हो रहा है अब, उसकी वजह से पूरा Leather Industry पूरा जो है बंद पड़ा हुआ। सारी मशीनें बंद करा दिया हम लोगों ने, ऑर्डर सारे रोक दिए गए, बाहर के जितने ऑर्डर हैं सब रोक दिए गए हैं। और अगर युद्ध चला तो ये समझ लीजिए जो थोड़ा बहुत जो लोकल का जो काम हो रहे हैं ये भी होना बंद हो जाएंगे और फैक्ट्रियों में हम लोग को सबको ताला लगाना पड़ जाएगा।
देखिए, जो युद्ध का समय है ये पीक टाइम था हम लोगों का। ये क्रिसमस का बहुत ही बड़ा ऑर्डर रहता है और साल में सबसे बड़ा पीक टाइम होता है ये हम लोगों का। अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, दिसंबर तक, नवंबर लास्ट तक सभी हम लोग माल डिस्पैच कर देते हैं। अब इस युद्ध से इजराइल का तो जो हम लोगों का ऑर्डर डाउन हुआ ही है, और जो भी वर्ल्ड की मार्केट है सब में उथल पुथल हो गया है। अभी पिछले साल रसिया का जो युद्ध हुआ उसमें भी नुकसान से हम लोग अभी उबर नहीं पाए थे। अब जब कोई युद्ध होता है तो एक र्यूमर होता है, बड़ा र्यूमर होता है। जैसे सपोज कीजिए किसी शहर में जब दंगा होता है किसी प्रदेश में, तो उस प्रदेश के अंदर डोमेस्टिक मार्केट की बात कर रहा हूँ, पूरे प्रदेश से जो कस्टमर है, जो व्यापारी है, उस शहर में नहीं आता है, महीनों डिस्टर्ब होता है। दंगा एक शहर में होता है लेकिन पूरा प्रदेश डिस्टर्ब होता है, उस स्टेट में लोग नहीं आते, एक र्यूमर होता है। इजराइल का जो दंगा हुआ है उससे तमाम आर्डर हम लोगों के रुक गए और ये पीक टाइम है डिस्पैच का हम लोगों का आर्डर का, और इसलिए कि क्रिसमस है। वर्ल्ड के अंदर क्रिसमस में सबसे ज़्यादा इस टाइम Leather Industry को उम्मीद होती है क्रिसमस के टाइम, और इस टाइम भरपूर आर्डर रहता है। एक तो मार्केट डाउन है, उसके बाद जो थोड़े मोड़े आर्डर आए थे हम लोग फैक्ट्री को चलाने के लिए, उससे लगभग इसके आने से मैं ये समझ सकता हूँ कि लगभग 150 करोड़ के आसपास का इजराइल के युद्ध से लेदर इंडस्ट्रीज को नुकसान होगा कम से कम। ये जो 2-3 महीनों के अंदर एक्सपोर्ट के जो माल थे वो सब रुकेंगे।
जो ऑर्डर है, जो माल बन गया है वो।
अब वो माल सब डंप पड़े हुए हैं, अब कैसे जाएंगे? बहुत से जो इजराइल के कैसे जाएंगे, जो उस कंट्री के आसपास के थे वो कैसे जाएंगे? आज तो शिपिंग कंपनियां भी नहीं लेंगी।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news 24।